कि एलो गाइज वैलकम बेक डू वीडियो आज मैं आपको बतागए कि थ्रेडिंग मेशिंज से थ्रेडिंग कितनी आसान तरीके से की जा सकती है घर पर भी आप देख सकते हैं कि मेरे पास एक कप पुरानी नोजल ती जो आगे से तूट गए उस पर मैं नई थ्रेडिंग पर बनाते हैं देख्येए के नई जल को कट करकाने के बाद हमें क्या करना है कि ध्रेडिंग मेशिन को इसके ऊपर लगाना है महते हैं मामूल ही टाइट करना है ठृप मेसको घुमात जाना है क्लोक वारी जैसे जैसे वहां जाती रहेगी वैसे वैसे इस पर फ्रेडिंग ले ले वार ले लेको खरे दिर सकते हैं anızνη हें के फॉस् जे प्रया लाए़… मतला कर लाए़ मतला का उति रात हो ये और नहरे हो मतला कर लाए़ उते हो जद फिलिफंड round च्टार टंए हो जात मैं आाधार झाहे हो यह देख सकते हैं आपकी थ्रेडिंग बन चुकी अब हम इसको सेक करेंगे कि थ्रेडिंग अच्छा से बनी या नहीं बनी हम नौजल को इस पग को लेकर इसके उपर सड़ाएंगे यह आसानी से सड़ रहा है तो हमें पता चल गया कि थ्रेडिंग बन चुकी जल्दी से इसको फिट करता है अब देख सकते हैं कि नौजल के उपर में इसको लगा रहा हूं घर पर इस त्रेडिंग बना कर मैं इस नौजल को ठीक करके इसके उपर लगा दे रहा हूं आपको यह थ्रेडिंग बनाने का वीडियो अच्छा लगाओ तो चैनल को सब्सक्रा